दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे use of mortar for different work, यानी कि अलग-अलग कार्यों के लिए जो हम लोग mortar use krte hain उसका रेशियो क्या होता है, mortar में cement कितना होता है और sand कितना होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि कौन से कार्य के लिए mortar जो यूज होता है उसका जो है वो रेशियो कितना होता है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ब्रिक masonry work साढ़े चार इंच। दोस्तों Char inch की जो ईंट की chunai होती है उसमें जो है cement कितना होता है और sand कितना होता है। दोस्तों cement जो है वह एक पार्ट होगा और चार पार्ट जो है वो sand होगा, यानी कि एक चार का जो है हम लोग यूज करेंगे, मसाले का mortar का जो यूज करेंगे वो एक चार का होगा। दूसरा है ब्रिक masonry work दो सौ तीस एम एम या नौ इंच। दोस्तों <clears throat> जब हम लोग 9 inch की ईंट की chunai करते हैं तो नौ ईंट की, 9 inch की ईंट की chunai में जो mortar use krte hain, जो हम लोग masala use krte hain, उसका रेशियो रहेगा एक रेशियो छः, यानी कि एक छः का यूज करेंगे masala, यानी कि एक पार्ट cement और छः पार्ट sand. अगला हमारा जो <clears throat> work है वह है Internal plaster work. दोस्तों जब हम कमरे के अंदर plaster करते हैं, जो हम घरों के अंदर की जो प्लास्टरें होती हैं वो इंटरनल plaster कहलाती हैं। इंटरनल plaster में जो mortar, जो masala use होता है वह होता है एक रेशियो छः का, यानी कि एक पार्ट cement और छः पार्ट sand होता है। दोस्तों अगला हमारा जो है वो एक्सटर्नल plaster work है। एक्सटर्नल plaster work यानी कि बाहरी दीवारों की plaster, जो बारिश और धूप में रहते हैं वो बाहरी दीवारों पे जो है जब हम लोग प्लास्टरिंग करते हैं तो उस पे जो masala use krte hain वो मसाले का जो रेशियो होता है, वो mortar का जो रेशियो होता है वह होता है एक रेशियो पाँच का, यानी कि एक पार्ट जो है cement रहेगा और पाँच पार्ट जो है वो sand रहेगा। अगला हमारा जो वर्क है वो है सीलिंग plaster work, यानी कि जब हम लोग छत की plaster करते हैं, कमरे में छत की plaster जब करते हैं <clears throat> जहाँ पे हम लोग फ़ैन लगाते हैं सीलिंग में, तो सीलिंग का जब हम लोग plaster करते हैं, कमरे की छत का इंटरनल plaster हम लोग जब करते हैं तो उसमें जो हम लोग mortar या masala जो यूज krte hain उसका रेशियो एक रेशियो चार होता है, यानी कि एक पार्ट cement हो गया और चार पार्ट sand हो गया। उसके बाद अगला जो हमारा वर्क है वो है <clears throat> एनी रिपेयर वर्क। यदि कोई टूट फूट है, कहीं पे थोड़ा बहुत गंजा है, हनी कॉम्बिंग है, कोई रिपेयर है, तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक तीन का mortar, एक तीन का मसाला यूज करते हैं, एक पार्ट सीमेंट और तीन पार्ट सैंड का। उसके बाद हम लोग यू <clears throat> अगला नेक्स्ट वर्क है डैम प्रूफ कोर्स, जिसको डीपीसी बोला जाता है, डीपीसी। तो डीपीसी में हम लोग जो mortar use करते हैं एक रेशियो दो, यानी कि एक पार्ट सीमेंट और दो पार्ट सैंड। अगला जो वर्क है वो है रेनफोर्स्ड Brick Work. जो रेनफोर्स्ड Brick Work जो है इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक रेशियो तीन का mortar use करते हैं, यानी कि एक पार्ट जो है सीमेंट और तीन पार्ट सैंड। अगला जो हमारा काम है वो है लाइनिंग ऑफ कैनाल या पॉइंटिंग वर्क। जब हम लोग <clears throat> कैनाल बनाते हैं, नहर बनाते हैं, तो उसमें जो ब्रिक्स लगाते हैं, लाइनिंग जो हम लोग करते हैं, <clears throat> कुछ जगहों पे खड़ंजा भी बोला जाता है, तो लाइनिंग खड़ंजा जो है एक रेशियो तीन के mortar से, एक रेशियो तीन के मसाले से किया जाता है। अगला जो वर्क है वाटर लॉग्ड एरिया यूज, यानी कि जहाँ पे पानी का जल जमाव होता है, जल जमाव एरिया वाले में जो भी हम कार्य करते हैं <clears throat> वहाँ पे जो mortar use होता है वह एक रेशियो तीन का होता है। उसके बाद से अगला वर्क है वाटर बॉक्स या डिग्गी। जब भी हम कोई वाटर बॉक्स बनाते हैं, डिग्गी बनाते हैं, या कह लीजिए कि जब भी हम लोग वाटर टैंक बनाते हैं, सेप्टिक टैंक बनाते हैं, इस टाइप का जो कोई ऐसा टैंक बनाते हैं जिसमें पानी भर रखना हो, तो इस प्रकार के स्ट्रक्चर में जो है वो एक रेशियो तीन का mortar use करते हैं, यानी कि एक पार्ट सीमेंट और तीन पार्ट सैंड। दोस्तों ये तो था जानकारी कि डिफरेंट वर्क के लिए हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ mortar, यानी कि अलग-अलग प्रकार के जो मसाले यूज करते हैं उनके रेशियो के बारे में, कि किस काम के लिए किस रेशियो का मसाला यूज किया जाता है। दोस्तों यह वीडियो हमारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video.